हेलो एवरीवन, सो आज हम बनाने वाले हैं बटेर gravy की recipe. ये जो छोटा quail रहता है वो है। अभी ये हमने कट करके लिया है और इसको क्लीन करके लिया है। देख सकते हैं ये छोटे छोटे जो चिकन जैसे ही रहते हैं, इसको कहते हैं quail कहते हैं, बटेर कहते हैं। अभी ये क्लीन हो जाने के बाद इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करने के बाद इसमें हम डालेंगे टर्मरिक पाउडर। अभी ये टर्मरिक पाउडर ऐड करने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स करके लेंगे बटर में, जो कि है हमारा अदरक लहसुन और हल्दी उसमें मिक्स हो जाएगा अच्छे से। अभी हम एक कुकर लेंगे और कुकर गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे ऑयल। ऑयल को भी हम थोड़ी देर के लिए गर्म होने के लिए रख देंगे। अभी ये हमारा ऑयल गर्म होने को रेडी हो गया है। फिर इसमें हम ऐड करेंगे तेज पत्ता और फिर इसमें हम ऐड करेंगे हमने जो मैरिनेट किया हुआ बटर है वो इसमें हम ऐड करेंगे। तेज पत्ता और जो हमने ऑयल डाला है इसमें। अभी सारे इसमें चिकन ऐड करने के बाद इसको हम स्मॉल चिकन भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये चिकन के जैसे ही टेस्ट करता है। सिर्फ इसको पकने के लिए जो देसी मुर्गी रहता है उसके जैसे टाइम लगता है और उसका मांस भी थोड़ा सा टाइट रहता है। हमारे जो वाइट चिकन है उसके जैसा मतलब सॉफ्ट नहीं रहता है। अभी इसको हम मिक्स करके लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे पानी। अभी ये वाटर ऐड करने के बाद इसको हम पकने के लिए रख देंगे, सीटी लगाएंगे कुकर को और इसको हमको एटलीस्ट तीन से चार सीटी लगाना है, तभी ये हमारा जो quail है वो पक के रेडी हो जाएगा। देखिए अभी हम कुकर की सीटी निकाल देंगे तो हमारा ये पक के पूरा रेडी हो गया है और जो quail का जो मांस है वो भी हड्डी से छूट गया है। अभी हमको लगेंगे खड़े मसाले, जो है लौंग, ब्लैक पेपर, दालचीनी और जीरा। फिर हमने भून के लिया है प्याज और टमाटो और हमने उसमें डाला है थोड़ा सा तिल। फिर और हम लेने वाले हैं धनिया, ग्रीन चिली और अदरक लहसुन का पेस्ट और भुना हुआ कोकोनट, और इस सारे मसालों को हम पीस के पेस्ट बना के लेंगे। अब ये रेडी हो जाने के बाद हम एक पैन लेंगे और उसमें हम ऑयल गर्म होने के लिए अभी रख देंगे। देखिए अभी हमको गैस फास्ट रखना है क्योंकि ऑयल गर्म होने के लिए। अभी हमारा ऑयल गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे टमाटो। टमाटो को भी हमको थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक उसको पका के लेना है। देखिए अभी हमारे टमाटो पक रहे हैं।
टमाटो पक जाने के बाद इसमें हम डालेंगे धनिया पाउडर। फिर इसमें हम ऐड करेंगे red chilli powder. Red chilli powder अपनी आ, मतलब कितना तीखा चाहिए उस हिसाब से ही ऐड करेंगे। फिर इसमें हम ऐड करेंगे हमने जो पेस्ट बना के लिया था हमारा सारा जो मसालों का और जो कोकोनट का, उसका पेस्ट इसमें हम ऐड करेंगे और इसको हम मिक्स करके लेंगे ऑयल में और हमारा जो मिर्च पाउडर है उसमें। देखिए अभी ये मिक्स होने के बाद पूरा मिक्स करके लेंगे। अभी ये अच्छे से मिक्स होने के बाद इसको हम थोड़ा सा उबाल आने के लिए रख देंगे। इसको हमको थोड़ा सा पका के लेना है। देखिए अभी ये धीरे धीरे उबाल आने का स्टार्ट हो गया है हमारे मसालों में। इसका मतलब हमारा मसाला पक रहा है अच्छे से। अभी इसके, इसमें हम डालेंगे रेड चिली पाउडर, जो घर का मसाला वाला रेड चिली पाउडर है वो डालेंगे। अपने स्वाद के हिसाब से ही इसमें डालेंगे। आपको तीखा ज़्यादा लगता हो तो आप डाल सकते हो, क्योंकि इसमें हमने पहले से ग्रीन चिली भी ऐड किया हुआ है। फिर इसमें हम ऐड करेंगे टर्मरिक पाउडर। इसको भी अच्छे से मिक्स करके लेंगे जो मसाले हैं उसमें। देखिए, अभी ये अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद इसको हम थोड़ी देर के लिए ढक के पकाने के लिए रख देंगे। देखिए, अभी हमारा मसाला जो है अच्छे से पक गया है और ऊपर ऑयल भी आ गया है छूट के। इसका मतलब हमारा मसाला जो है अच्छे से मतलब बहुत अच्छे से पक के रेडी हो गया है। अभी इसमें हम डालेंगे दही। दही को थोड़ा सा ज़्यादा ही डालना है क्योंकि जिस, उसका जो क्रीमी टेक्सचर है वो मसालों में आ जाएगा और टेस्ट में भी दही डालेंगे तो अच्छा होता है। अभी इसको भी मिक्स करके लेंगे और पकने के लिए थोड़ी देर के लिए रख देंगे। अब ये पकने के बाद में इसमें हम डालेंगे हमारा जो बॉईल किया हुआ जो quail है मतलब इसको bater बोलते हैं वो, ये सारा इसमें ऐड कर देंगे मसालों में। देखिए, ऐसे ही धीरे धीरे इसको हम मिक्स करके लेंगे, नहीं तो वो टूट भी सकता है। और उसका जो बॉईल किया हुआ जो वाटर है, जो स्टॉक है, वो भी इसमें ही ऐड कर देंगे। हम ऊपर से कुछ भी पानी ऐड करने वाले नहीं हैं, उसी की ही स्टॉक में उसको पकाने वाले हैं। अभी ये सारा ऐड करने के बाद, इसको मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे सॉल्ट। सॉल्ट को टेस्ट के हिसाब से ही इसमें ऐड करेंगे और मिक्स करके लेंगे। अभी इसमें हम डालेंगे धनिया, जो फ्रेश कोरिएंडर है वो इसमें डालेंगे और इसको मिक्स करके लेंगे। अब ये मिक्स होने, हो जाने के बाद इसको हम पकने के लिए अभी रख देंगे, बॉईल होने के लिए रख देंगे। ढक के इसको हम बॉईल लाएँगे। देखिए अभी हमारा कितना अच्छे से तरी आ गया है ऊपर। अभी हमारा ये जो bater gravy है वो रेडी होने को है। अभी ये हमारी recipe पूरी तरह से रेडी हो गई है। आप भी देख सकते हो कितना यमी और कितना मस्त है ये recipe. आपको भी ये recipe अच्छी लगी हो तो आप भी ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.